नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके channel VIKAS EMITRA EMITRA help and technical support channel में। दोस्तों, आज जो है एनसीटीई राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद का एक नया नोटिफिकेशन जारी हुआ है। जी हाँ दोस्तों, national council for teacher education ने एक जो है नोटिफिकेशन डाला है। यहाँ पर आप ये नोटिफिकेशन देख सकते हैं। तो ये पूरा इंग्लिश के अंदर है। मैं आपको जो है इसकी हिंदी में जो है आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ कि ये नोटिफिकेशन में आखिर लिखा क्या है। तो इसके अंदर क्या है कि इसके साथ में एक मैसेज वायरल हो रहा है व्हाट्सएप पे कि जो है अब 12वीं तक का टीचर बनने के लिए टेट का एग्ज़ाम पास करना अनिवार्य होगा। तो इसके अंदर जो कुछ भी चीज़ लिखी हुई है मैं पूरी आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो जो है ये लेटर लिखा गया है सीबीएसई के चेयरमैन और जितने भी राजस्थान मतलब जितने भी स्टेट गवर्नमेंट है उनके एजुकेशन डिपार्टमेंट के प्रिंसिपल सेक्रेटरी, सेक्रेटरी, कमिश्नर जो भी है उनको लिखा गया है। अब सब्जेक्ट इसमें information about teacher eligibility test being conduct by state UTs and the CBSE. तो जो सीबीएसई सी टेट करवाती है, उसके अलावा जो जितने भी राज्य सरकारें हैं वो अपने राज्यों में टेट का एग्ज़ाम करवाती है, उनकी इन्फॉर्मेशन के लिए है। तो आगे इसके अंदर लिखा हुआ है the NEP 2020 puts forward many policy changes when it comes to teachers and teacher education. तो मैं आपको सीधा डायरेक्टली जो है हिंदी में बता देता हूँ कि यहाँ पर जो इसमें लिखा हुआ है कि नई जो एजुकेशन पॉलिसी है 2020 वाली, उसके अंदर जो है भारत के अंदर शिक्षा में क्रांतिकारी बदलाव लाने के लिए जो है बहुत सारी नई चीज़ें लाई गई है। तो उसके अंदर जो है टीचरों के लिए भी जो अच्छे टीचर मिल सके उसके लिए भी जो कुछ चीज़ें बदलाव की जानी है। तो इसमें आगे लिखा हुआ है कि जो 23 अक्टूबर 2020 को जो है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने नई एजुकेशन पॉलिसी लागू की थी। तो उसमें जो टास्क नंबर 145 है उसमें लिखा गया था कि बढ़िया से बढ़िया टीचर तैयार करने के लिए जो है जो 12वीं तक के जितने भी टीचर हैं उनका भी जो है टेट का एग्ज़ाम करवाना ज़रूरी है। तो इसके अंदर आगे लिखा हुआ है कि अब ये टेट का एग्ज़ाम जो करवाना है तो लेकिन उसके लिए कमेटी बनाई जाएगी, टेट की जो गाइडलाइन स्ट्रक्चर टेस्ट कंपोनेंट्स को देखेगी। तो उसके लिए क्या है कि इन्होंने क्या किया है कि इन सबको ये मेल किया है कि आप लोग क्या कीजिए कि आपके जो भी जितने आपको जो भी दिक्कत आ रही है टेट का एग्ज़ाम करवाने के अंदर, क्वेश्चन वगैरह में, कैंडिडेट से रिलेटेड, एग्ज़ाम से रिलेटेड जो भी दिक्कत आ रही है वो हमने आपको एक फॉर्म फॉर्मेट दिया है नीचे यहाँ पर इसी लेटर के नीचे। तो उस फॉर्मेट में जो है आप जो भी डाटा हमने मांगा है वो डाटा भर के आप हमारे को मेल कर दीजिए। यही इसके अंदर लिखा हुआ है। तो इसका मतलब ये कि ये तो जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है उसके अंदर भी लिखा हुआ था कि जो है 12वीं तक के जो टीचर हैं उनको वो बनाने के लिए अब TET एग्ज़ाम देना पड़ेगा। ये तो उसके अंदर भी लिखा हुआ था, इसके अंदर नया कुछ भी नहीं है, इसके अंदर तो सिर्फ वही चीज़ है। और जो है ये जो है TET एग्ज़ाम करवाने के लिए एक कमेटी गठित करने जा रहे हैं, तो वो जो है वो देखेगी कि स्टूडेंट्स को क्या परेशानी आ रही है, एग्ज़ाम करवाने वाली अथॉरिटी को क्या परेशानी आ रही है, पेपर से संबंधित कुछ डिफ़िकल्टी है, ये सब चीज़ें देखेगी। तो इसका सिलेबस वगैरह जो है वो करेगी कि जो है पाँचवीं तक का टीचर के लिए क्या चीज़ लानी है, आठवीं तक के लिए क्या लानी है, दसवीं तक के टीचर के लिए यानी सेकंड ग्रेड के टीचर के लिए क्या स्ट्रक्चर होना चाहिए और बारहवीं के जो टीचर है उसके लिए क्या स्ट्रक्चर होना चाहिए TET के लिए। तो ये सब देखने के लिए कमेटी बनाई जा रही है, इसीलिए ये लेटर लिखा गया है। तो आशा करता हूँ आपको ये चीज़ अच्छे से समझ में आ गई होगी। वैसे TET तो करवाने करवाएगी ही केंद्र सरकार, तो अब केंद्र सरकार को तो इस चीज़ को लागू करना ही पड़ेगा, बाकी राज्य सरकारों के ऊपर है वो इस चीज़ को लागू करती है या नहीं करती है। तो ये सब चीज़ें जो है राज्य सरकार के ऊपर भी निर्भर करती है। वैसे अधिकतर राज्य सरकार इसको जो है लागू कर देगी। तो 12वीं तक के लिए जो अब टीचर बनना है तो उसके लिए आपको TET एग्ज़ाम पास करना ज़रूरी होगा। जैसे आप अभी 8वीं तक के टीचर बनने के लिए आपको TET का एग्ज़ाम पास करना पड़ता है, वैसे ही 12वीं तक के टीचर बनने के लिए आपको करना पड़ेगा। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you friends.